सोपा ने सोयाबीन की रिपोर्ट का ताजा सर्वे रिपोर्ट जारी किया है। सोपा ने तीन प्रमुख सोयाबीन उत्पादक राज्यों मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र में कुल सत्तावन किलोमीटर क्षेत्रफल में 16 से 31 अगस्त के दौरान सर्वे को अंजाम दिया। रिपोर्ट के अनुसार फ़िलहाल सोपा ने सोयाबीन की फ़सल की स्थिति को बेहतर करार दे दिया है। फ़सलों में येलो मोजेक या अन्य किसी कीट व्याधि के प्रकोप से भी सोपा ने इनकार किया है। सरकार ने इस साल देश भर में कुल 120.429 लाख हेक्टेयर में सोयाबीन की बुआई का आंकड़ा दिया था। सोपा ने फ़िलहाल अपनी रिपोर्ट में बुआई में सरकारी आंकड़े का ही संदर्भ दिया है। सोपा के अनुसार बुआई के कुल क्षेत्रफल की जाँच के लिए सोपा अपना सैटेलाइट आधारित सर्वे कर रहा है। आने वाले दिनों में सोपा सर्वे की रिपोर्ट जारी करेगा और अभी उम्मीद जताई जा रही है कि सोपा का अनुमान सरकार द्वारा दिए गए अनुमान से ज़्यादा हो सकता है। ताज़ा सर्वे के आधार पर सोपा ने नतीजा दिया है कि पूरे देश में सोयाबीन की फ़सल की स्थिति फ़िलहाल सामान्य है। ज़्यादातर फ़सल फलने और फूलने की स्थिति पर पहुँच गई है। अब तक फ़सल व्याधि मुक्त नज़र आ रही है। सितंबर में मौसम अच्छा रहा और ज़्यादा बारिश नहीं हुई तो सोयाबीन का उत्पादन अच्छा रहेगा। येलो मोजेक जैसी किसी बीमारी का फ़िलहाल कोई भी नज़र असर नज़र नहीं आ रहा। हालाँकि सोपा ने यह ज़रूर माना है कि कुछ क्षेत्रों में ज़्यादा बारिश के कारण खेतों में जल जमाव दिखाई दिया है। इससे कहीं कहीं सोयाबीन के पौधों की पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं। इन क्षेत्रों में सोयाबीन पर कुछ असर, उत्पादन पर कुछ खास असर दिख सकता है। हालाँकि सितंबर में अच्छी धूप खिली तो सोयाबीन का उत्पादन ज़्यादा रहने की भी उम्मीद जताई गई है। उल्लेखनीय है कि भारत खाद्य तेलों का सबसे बड़ा आयातक देश है। देश अपनी ज़रूरत का तिरसठ प्रतिशत तक खाद्य तेल आयात करता है। दो वर्षों में खाद्य तेल और सोयाबीन के दाम ऊँचे स्तर पर रहे। ऐसे में अब अगली सोयाबीन की फ़सल से ही देश में खाद्य तेलों के दाम नरम पड़ने की उम्मीद टिकी हुई है। फ़िलहाल मध्य प्रदेश की तमाम मंडियों में सोयाबीन की छुटपुट आवक शुरू हो चुकी है। मध्य प्रदेश में फ़िलहाल 50 लाख हेक्टेयर से ज़्यादा क्षेत्र में सोयाबीन की बुआई की उम्मीद है, जो बीते वर्ष से करीब 5 लाख हेक्टेयर कम है। Bureau report, market times.